गुड मॉर्निंग बच्चों। तो आज हम लोग NCERT maths class ten quadratic equations question number one का थर्ड करेंगे। हम लोग लास्ट लास्ट वीडियो में हम लोग वन का वन एंड टू कर चुके हैं ऑलरेडी। हम लोग कंटिन्यू यहाँ से वन का थर्ड नंबर क्वेश्चन यहाँ से करेंगे। तो ये find the roots of the following quadratic equation by factorization method. अब ये फैक्टराइजेशन मेथड ऑलरेडी मैंने बताया हूँ आपको कि फैक्टराइजेशन कैसे हम लोग निकालते हैं। अब इसे हम लोग क्या करेंगे, ट्रिकी मेथड से भी सबसे पहले हम लोग इसको फाइंड करेंगे, उसके बाद हम लोग फैक्टराइजेशन मेथड से भी करेंगे। तो हमारा जो ट्रिकी मेथड था वो, वो क्या था कि जो कांस्टेंट टर्म है और ये एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट्स को दोनों को हम लोग क्या करते हैं, मल्टीप्लाई पहले करेंगे। तो ये मल्टीप्लाई करोगे तो five and then root two और रूट टू, यानी root two root two two, ये हो गया फाइव और ये हो गया टू, ये फैक्टर, ठीक है। अब ये साइन इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको ऑलरेडी कल मैंने जो वीडियो बनाया था वहाँ पे आपको बताया हूँ कि ये जो साइन है ये साइन इंपॉर्टेंट है। अगर ये प्लस है तो प्लस करके सेवन लाना है और अगर ये माइनस है तो माइनस करके सेवन लाना है, ये आप माइंड में रखोगे। तो प्लस करके आपको सेवन लाना है। तो यहाँ देखोगे फाइव प्लस टू क्या हो गया आपका, ये सेवन। तो ये अब ये एक होगा आपका फाइव नेक्स्ट टू, लेकिन आंसर जो होगा वो किधर होगा, राइट साइड। यहाँ पे होगा आपका ये प्लस है तो प्लस फाइव प्लस टू, लेकिन आंसर जो होगा हमारा राइट साइड। सो अब इस साइड से अगर उस साइड भेजोगे यानी इक्वल के अपोजिट साइड आप भेजोगे तो क्या हो जाएगा, साइन चेंज, यानी ये प्लस था तो अब ये क्या हो जाएगा माइनस और ये माइनस, ठीक है। अब मैंने और क्या बताया था आपको कि उसके बाद क्या करना आपका काम है कि एक्स स्क्वायर का जो कोफिशिएंट्स है उससे आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। तो यहाँ देखोगे एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट क्या है आपका, ये रूट टू, तो रूट टू से आप इसको डिवाइड कर दोगे। और ये आप क्लास ऑलरेडी नाइन में पढ़ के आए हो, रेशनलाइजेशन आप करोगे तो ये क्या हो जाएगा, minus two root two by root two into root two, ये कैंसिल होकर टू बाई रूट टू ही मिलेगा। ये root two root two two और ये टू टू कैंसिल, ये यानी हो गया माइनस रूट टू, ये एक आंसर और एक ये आंसर, ये आपका आ गया। विद इन सेकंड में आप इसे फाइंड कर सकते हो। अब इसे हम लोग करेंगे फैक्टराइजेशन मेथड से। तो सेम प्रोसेस, फाइव सेवन एक्स, यहाँ आप देखोगे क्या आया था फाइव और टू, तो ये क्या होगा, ये five x plus two x then plus five root two equals to zero. Then यहाँ से अभी आप कॉमन लोगे क्या, एक्स, सो ये हो गया root two x plus फाइव। उसके बाद अब यहाँ देखोगे कि ये जो टर्म है यहाँ आपको root two x plus five है, लेकिन अब यहाँ पे देखोगे आपका टू है, तो अगर मैं यहाँ से अगर रूट टू कॉमन लूँ तो ये क्या हो जाएगा, ये रूट टू अगर कॉमन लोगे तो ये, अब ये रूट टू अगर लेते हैं हम लोग तो यहाँ पे हमें लाना क्या है टू, तो यहाँ हम लोग रूट टू रखना होगा क्योंकि रूट टू रूट टू मिलके अब क्या हो जाएगा two. So x then plus ये रूट टू गया आपका बचा क्या फाइव इक्वल्स टू ज़ीरो। देन ये अगेन कॉमन लोगे root two x plus five, ये हो गया आपका x then plus root two is equals to zero. Then either और करोगे root two x plus five equals to zero और x plus root two equals to zero, so x equals to minus five by root two, और यहाँ से आपका मिला ये उस साइड गया माइनस रूट टू। तो ये देखोगे दोनों आंसर आपका एक ही आया, लेकिन आप इससे करोगे तो ये एक से दो मिनट लगेगा, लेकिन ये आप करोगे प्रोसेस तो विद इन टेन सेकेंड या फिफ्टीन सेकेंड के अंदर ही आप डायरेक्ट कर सकते हो। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, तो next question, question number four one का two x square minus x plus one by eight is equals to zero. तो यहाँ देखोगे सबसे पहले हमारा काम क्या रहेगा कि आप ये जो फ्रैक्शन पार्ट है इसे हम लोग कन्वर्ट कर देंगे कहाँ पे, ये फ्रैक्शन को रिप्लेस करेंगे, यानी आप एलसीएम लोगे तो मैं डायरेक्ट इंटू कर रहा हूँ, ये टू जा सिक्सटीन, एट टू जा ये हो गया sixteen x square then minus eight x then plus one, और ये एट उधर से इस साइड लेके जाओगे तो जीरो इंटू एट जीरो ही होगा। अब सेम प्रोसेस अगर हम ट्रिकी मैथ्स अगर सबसे पहले यूज़ करें तो ये वन और सिक्सटीन, अब वन और सिक्सटीन का आप जो एलसीएम लोगे तो क्या होगा फोर इंटू फोर ये होगा आपका सिक्सटीन, तो आपको प्लस करके आपको एट लाना है, ये साइन इंपॉर्टेंट है, प्लस करके एट लाना है, तो फोर प्लस फोर ये हो गया आपका एट। सो मैं यहाँ लिखता हूँ फोर और ये हो गया फोर, क्लियर। देन अब डिवाइड किसे करना है, सिक्सटीन से, तो मैं सिक्सटीन से डिवाइड भी कर रहा हूँ। अब उसके बाद साइन आपको देखना है, यहाँ पे साइन क्या है माइनस, यानी इस साइड आपका minus four x minus four x, तभी जाके माइनस एट एक्स होगा, लेकिन आंसर किधर देगा ये आपको राइट साइड, तो माइनस से कन्वर्ट करोगे तो क्या हो जाएगा ये प्लस हो जाएगा, तो ये प्लस फोर ये प्लस फोर, ओके कैंसिल करोगे ये वन बाई फोर ये वन बाई फोर, ये आंसर हो गया आपका one by four comma one by four, ठीक है। विद इन सेकंड आप आंसर निकाल सकते हो। अब इसे चेक करते हैं हम लोग फैक्टराइजेशन मेथड से कैसे करेंगे इसको। चलो तो ये हो गया आपका सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, ये आपको पता है कि ये minus four x, just same process, minus four x minus four x plus one is equals to zero. So अब यहाँ से कॉमन लोगे, ये फोर एक्स कॉमन, ये हो गया फोर फोर जा सिक्सटीन एक्स, देन ये फोर एक्स कॉमन करोगे तो ये one minus one, then again minus, अब यहाँ देखोगे फोर एक्स माइनस वन यहाँ पे प्लस है तो माइनस कॉमन लेना होगा, माइनस वन, देन ये फोर एक्स, ये प्लस माइनस माइनस हो गया, ये माइनस माइनस प्लस वन, ठीक है, ये वन। अब ये चेक करोगे दोनों सेम है, देन इक्वल्स टू जीरो। अब यहाँ से कॉमन ये पार्ट हो रहा है four x minus one, so four x minus one, then इसके प्लेस में फोर एक्स और ये माइनस वन इसके प्लेस में, तो आइदर और करोगे तो four x minus one equals to zero और four x minus one equals to zero, so x is equals to one by four और x is equals to one by four. अब ये दोनों आंसर देखो, दोनों आंसर आपका क्या हो गया, एग्जैक्ट सेम हो गया, ठीक है। तो अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, तो next question, question number five <clears throat> one का ten hundred x square minus twenty x plus one. तो अगर आप लोग ट्रिकी मैथ से करेंगे तो सेम प्रोसेस, प्लस वन और हंड्रेड को इंटू करोगे और लाना क्या आपको प्लस ट्वेंटी, तो टेन इंटू टेन आपको पता है कि टेन इंटू टेन ये हंड्रेड होगा, और टेन प्लस टेन करोगे तो क्या होगा, ट्वेंटी होगा। तो ये हो गया आपका टेन, इधर हो गया टेन। अब साइन चेक करेंगे, अब यहाँ क्या है माइनस, यानी minus ten x minus ten x, लेकिन आंसर किधर, राइट साइड, तो यानी क्या होगा माइनस से प्लस, ये प्लस ये प्लस, ओके। अब डिवाइड क्या करना है, एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट, तो एक्स स्क्वायर कोफिशिएंट क्या है हंड्रेड, तो डिवाइड करेंगे हम लोग हंड्रेड, ये आंसर हो गया वन बाई टेन, ये आंसर हो गया वन बाई टेन, ठीक है। तो हम लोग चेक करते हैं, अभी फैक्टराइजेशन मेथड से करेंगे। चलो, तो ये हो गया आपका hundred x square minus ten x, ये minus ten x minus ten x minus ten x minus twenty x, then plus one equals to zero. अब यहाँ से हम लोग कॉमन लेंगे, ये हो गया टेन एक्स, ये हो गया टेन एक्स माइनस ये टेन एक्स कॉमन, ये हो गया इसके प्लस पे माइनस वन, ठीक है। अब यहाँ से देखोगे, अभी अगर माइनस वन कॉमन लोगे तो ये क्या होगा, यहाँ पे आपका माइनस, तो यहाँ हमें माइनस चाहिए, हम लोग माइनस वन कॉमन लेंगे। ये हो गया आपका ten x minus one equals to zero. So अब यहाँ देखोगे ये ten x minus one, ten x minus one, ये दोनों पार्ट कॉमन है, तो ये हो गया टेन एक्स माइनस वन और इसके प्लेस में टेन एक्स और ये minus one equals to zero. So either और करोगे तो ये ten x minus one equals to zero और ten x minus one equals to zero, so x equals to one by ten और x is equals to one by ten. ये तो था आपका दोनों आंसर सेम है। तो ये हमारा exercise 4.2 chapter number 4 question number 1 का हमारा 1 टू 5 क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 को करेंगे।